डॉक्टर 36 घंटे खड़े होकर पेशेंट्स की सेवा करते हैं, उनके साथ ऐसा हादसा हादसा हुआ है तो ये पूरे देश के लिए शर्मनाक बात है।
इंडिया में जहां मनु भाकर जैसी एथलीट के ओलंपिक मेडल जीतने को फीमेल एम्पावरमेंट की बड़ी जीत माना जा रहा है, वहीं उसी भारत में 36 घंटों के लिए लोगों की जान बचाने के बाद एक फीमेल डॉक्टर को क्या मिलता है? Rape, torture, murder. 31 साल की एक post graduate female trainee doctor Kolkata के RG Kar medical college और हॉस्पिटल में रात के करीब दो बजे अपने कलीग्स के साथ डिनर करती है और लगातार 36 घंटे बैक टू बैक ड्यूटी करने के बाद वो रेस्ट करना चाहती थी, इसलिए वो उसी हॉस्पिटल के थर्ड फ्लोर पे जाती है जहां सेमिनार हॉल होता है और वहीं जाकर कुछ घंटों के लिए सो जाती है। यहाँ घर पर उसकी फैमिली वाले आराम से सोए थे, ये सोचकर कि उनकी बेटी हॉस्पिटल में है, सेफ है। पर कुछ घंटे बाद ही उसके घर वालों के पास फोन आता है और कहा जाता है कि आपकी बेटी ने सुसाइड कर लिया है।
नहीं, मेरी लड़की ने कर दिया है, ये खबर आई है हॉस्पिटल से।
विक्टिम की बॉडी साढ़े सात बजे सेमिनार हॉल में मिलती है और उनके पेरेंट्स को तीन घंटे बाद यानी सुबह के साढ़े दस बजे इन्फॉर्म किया जाता है। इसके बाद जब फीमेल ट्रेनी डॉक्टर के फैमिली मेंबर्स हॉस्पिटल पहुंचते हैं तब भी उन्हें तीन घंटे तक इंतज़ार कराया जाता है और उन्हें उनकी बेटी को देखने तक नहीं दिया जाता।
हमको तीन घंटा खड़े रखा, हाथ जोड़ती रही माँ बाप हाथ जोड़ते रहे, हमें एक बार दिखाओ।
और तीन घंटे बाद ट्रेनी डॉक्टर के पेरेंट को अंदर जाने दिया जाता है और जब वो अपनी बेटी को जाकर देखते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं, क्योंकि उनको फ़ोन पर बताया गया था कि उनकी बेटी ने सुसाइड किया है, लेकिन उनको जो दिखता है। इस इंसिडेंट के तुरंत बाद हॉस्पिटल में doctors का प्रोटेस्ट देखने को मिलता है और जैसे जैसे ये न्यूज़ लोगों तक पहुंचती है तो न सिर्फ Kolkata में बल्कि दिल्ली, कर्नाटक, तमिलनाडु, ओडिशा, मध्य प्रदेश, असम, ऑल ओवर इंडिया में एक मैसिव प्रोटेस्ट देखने को मिलता है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन और अरेस्ट की बात तो तब उठी जब प्रोटेस्ट की वजह से इस केस को मीडिया अटेंशन मिली, वरना पुलिस तो इस केस को सुसाइड केस बताकर रफा दफा करना चाह रही थी। लोगों के जोरदार प्रोटेस्ट को देखते हुए पुलिस थोड़ा हरकत में आती है और अपनी इन्वेस्टिगेशन तेज करती है। सबसे पहले जिस सेमिनार हॉल से डॉक्टर की बॉडी मिली थी वहां से पुलिस को एक ब्लूटूथ ईयरफोन मिलता है और जब पुलिस ने हॉस्पिटल के गेट पर लगे सीसीटीवी फुटेज को देखा तो पता चला कि वो ईयरफोन sanjay roy नाम के एक शख्स के गले में था जब वो चार बजे के आसपास इमरजेंसी बिल्डिंग में घुसा था। लेकिन 40 मिनट बाद जब वो बाहर निकलता है तो उसके गर्दन में वो ईयरफोन नहीं था। बाद में जब पुलिस sanjay roy को बुलाकर उस ब्लूटूथ को उसके फ़ोन से कनेक्ट करके देखती है तो ब्लूटूथ तुरंत कनेक्ट हो जाता है, जिससे ये साफ हो जाता है कि जुर्म करते वक्त ये भी वहां मौजूद था और इसलिए पुलिस इसको तुरंत अरेस्ट कर लेती है।
पर सबसे शॉकिंग बात तो ये थी कि उस कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर Sandip Ghosh ने बिना किसी ऑटोप्सी किए या कोई इन्वेस्टिगेशन किए डायरेक्टली जजमेंट पास कर दिया कि उस विक्टिम को साइकोसिस नाम की एक मेंटल इलनेस थी, जिसकी वजह से उसने सुसाइड कर लिया है। लेकिन लोग इससे बिल्कुल भी खुश नहीं थे, क्योंकि
कि ये जो रेप और मर्डर हुआ है ये एक इंसान नहीं कर सकता है और जो सीमेन एनालिसिस हुआ है हमारे विक्टिम के वेजाइना में, उसमें दो से तीन लोगों के सीमेन आए हैं। तो हमें चाहिए कि पुलिस और अथॉरिटीज़ पहले तो ट्रैक करे जिन्होंने भी ये कर्म किया है, उसके बाद एवरीवन शुड बी हैंग्ड।
और जिस दरिंदगी से उनका रेप और मर्डर किया गया और जिस हालत में बॉडी पाई गई, वो एक सिंगल पर्सन के द्वारा करना पॉसिबल ही नहीं है। तो एग्जैक्टली 8 और 9 अगस्त की उस काली रात को हुआ क्या था? इस जुर्म को अंजाम देने में कितने लोग थे? ये sanjay roy आखिर कौन है? और इतना ब्रूटल होने के बाद भी, सबूत सामने होने के बाद भी, पुलिस से लेकर हॉस्पिटल अथॉरिटी तक सब इस केस को दबाने में क्यों लगे हुए हैं? आइए जानते हैं। इस पूरे इंसिडेंट की शुरुआत होती है 8 अगस्त की सुबह। sanjay roy, जो कि एक सिविक वॉलंटियर था और इसी वजह से RG Kar hospital में एक पेशेंट के एडमिशन में मदद करने आता है। पेशेंट के एडमिशन के बाद वो हॉस्पिटल से चला जाता है, लेकिन रात के लगभग 11 बजे संजय हॉस्पिटल में वापस आता है ताकि उसी पेशेंट का एक्सरे कराने में मदद कर सके। और रात के करीब एक बजे उस पेशेंट की सर्जरी होनी थी, जिसकी वजह से संजय वहीं हॉस्पिटल में रुका हुआ था। और उसके बाद सर्जरी से ठीक पहले उसी हॉस्पिटल के बिल्डिंग के पीछे उसी पेशेंट के एक रिलेटिव के साथ ये शराब पीने चला जाता है और इसको शराब पीते पीते सुबह के तीन बज जाते हैं। उधर ट्रेनी डॉक्टर अपने चार कलीग्स के साथ डिनर करके ये कहती है कि अगर कोई इमरजेंसी हो तो मुझे उठा देना, मैं सोने जा रही हूँ। हॉस्पिटल में कोई प्रॉपर इंतजाम ना होने की वजह से वो थर्ड फ्लोर पर जहां सेमिनार हॉल था वहीं जाकर सो जाती है। वो ट्रेनी डॉक्टर तो सो जाती है, लेकिन संजय शराब पीने के बाद हॉस्पिटल के चेस्ट मेडिसिन बिल्डिंग के थर्ड फ्लोर पर वापस जाता है, जहां ट्रेनी डॉक्टर रेस्ट कर रही थी। इसके बाद संजय ट्रेनी डॉक्टर के साथ वो सब काम करता है जो एक आम इंसान करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। फीमेल ट्रेनी डॉक्टर के साथ ये 40-45 मिनट तक सेक्सुअल अब्यूज करता है, टॉर्चर करता है। वो हर चीज करता है जिसे सुनने मात्र से किसी भी इंसान की रूह कांप जाए। और ये सब करने के बाद उसको जान से मार देता है। उसके बाद वो हॉल से 40-45 मिनट के बाद बाहर निकलता है। सीसीटीवी फुटेज में संजय को हॉस्पिटल से लगभग साढ़े चार बजे बाहर निकलते हुए कैप्चर किया गया। उसके बाद वो अपने पुलिस बैरक में वापस गया और सो गया। सोने से पहले ये अपने खून में लिपटे कपड़े धोता है और सबूत मिटाने की कोशिश करता है, लेकिन शायद ब्लूटूथ लेना और अपने शूज़ को धोना भूल गया, जिससे ये ब्लूटूथ और उसके शूज़ पर लगे खून से पकड़ा जाता है। पुलिस जब इस दरिंदे का बैकग्राउंड खंगालती है तब पता चलता है कि इस दरिंदे का ये जुर्म कोई पहली बार नहीं था, बल्कि इसने अपनी माँ, बहन, भाई किसी को भी नहीं छोड़ा। उनके बॉडी पार्ट्स पर भी मारपीट के निशान थे।
इसकी पहले ही चार शादी हो चुकी थी। तीन पत्नियां तो सेक्सुअल टॉर्चर की वजह से इसको छोड़कर चली गईं और चौथी कैंसर की वजह से मारी गई। इसके कैरेक्टर का आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा, लेकिन इतना सब होने के बाद भी इस दरिंदे को बचाने की कोशिश की जाती है। सबसे पहले तो RG Kar hospital के प्रिंसिपल Sandip Ghosh ये कहते हैं कि वो ट्रेनी डॉक्टर वहां सेमिनार हॉल में अकेले गई ही क्यों थी। यही नहीं, Sanjay घोष ने तो उस ट्रेनी डॉक्टर को मानसिक रूप से बीमार तक कह दिया। पर जब doctors का गुस्सा फूटता है तो ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए रिजाइन कर देता है। लेकिन इसके कुछ ही घंटों में ये दूसरे प्रेस्टीजियस मेडिकल कॉलेज का प्रिंसिपल भी बना दिया जाता है, जिसके बाद 28 अगस्त को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन द्वारा इसे सस्पेंड कर दिया जाता है। इतना ही नहीं, जो क्राइम सीन का लोकेशन होता है नॉर्मली उसको सील कर दिया जाता है और जब तक इन्वेस्टिगेशन पूरी ना हो जाए वहां पे कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता, वहां लोगों का जाना तक नहीं होता। लेकिन जहां पे उस ट्रेनी डॉक्टर के साथ दरिंदगी हुई थी, वहीं के साइड वाले रूम में क्राइम के दो दिन के बाद ही कंस्ट्रक्शन का काम चालू कर दिया जाता है। सीबीआई को इस केस को टेक ओवर करने से पहले ही यहाँ रिकंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया गया। तो क्या ये सबूतों को मिटाने की कोशिश की जा रही थी? विक्टिम को जस्टिस दिलाने के लिए इस केस की अच्छे से अच्छी जांच तो होनी ही चाहिए। हर साल इंडिया में ऐसे ब्रूटल केसेस तो हाईलाइट होते ही हैं, पर ऐसे इंसिडेंट होते हैं तो क्यों होते हैं? कुछ साल पहले हुए निर्भया कांड में आरोपी का ये कहना था कि इस इंसिडेंट में मेरी कोई गलती नहीं थी, गलती उसी लड़की की थी, वो इतनी रात को ट्रैवल क्यों कर रही थी।
एक हाथ से ताली कभी नहीं बजती। आपस में तालमेल होते हैं लड़की लड़कों के, जब भी ताली बजती है ना, तो ताली नहीं बजती एक हाथ से।
ऐसे ही व्यूज़ हमारी सोसाइटी के भी हैं और इस पर हमारे पॉलिटिशियन का कहना है कि लड़कों से तो गलतियां हो ही जाती है।
तीन लड़के हैं, गलती हो जाती है तो तीन को भी फांसी दे दी बम्बई में।
Kolkata रेप केस पर Mamata Banerjee का कहना है कि केस इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि आज के टाइम में मैन और वुमेन फ्रीली इंटरैक्ट कर पा रहे हैं। Kolkata का केस हो या निर्भया केस हो, इसमें कसूरवार वो इंसान है जिसने ये घिनौना काम किया है और वो समाज भी है जो औरतों को एक ऑब्जेक्ट समझता है।
ड्यूटीज कोई अनकॉमन चीज़ नहीं है। एट अ स्ट्रेच 36 आवर्स की ड्यूटी कोई डॉक्टर करके पाँच मिनट की रेस्ट लेने जा रहे हैं और उसके साथ कुछ ऐसा इंसिडेंस हो रहा है, इट्स हॉरेंडस।